Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों जानेंगे कि भाई पैरों की नसों में क्या आप IV इंजेक्शन लगा सकते हैं, क्या आप आईवी बोतल, आईवी ड्रिप्स लगा सकते हैं, इन्फ्यूजन लगा सकते हैं, समझेंगे इस बारे में। आप लोगों की डिमांड थी, मैं वीडियो बना रहा हूं दोस्तों। अच्छा लगे प्लीज लाइक कीजिएगा, रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस तरह के वीडियो पूरे यूट्यूब पर आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों आप देख रहे हैं gyanear, मैं हूं शिवम, एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट जो देता है आपको दवाइयों बीमारियों की genuine knowledge. Please do subscribe. तो यहाँ पे अगर बात की जाए दोस्तों कि भाई पैरों में इंजेक्शन या IV इंजेक्शन कोई भी बॉटल चढ़ा सकते हैं, नहीं चढ़ा सकते, तो पहला आंसर है हाँ चढ़ा सकते हो आप, लेकिन समझेंगे कि क्यों नहीं चढ़ाना और क्यों चढ़ाना है, ये दो चीजें हैं, इनको समझना बहुत जरूरी है। आपने अक्सर देखा होगा दोस्तों कि ज्यादातर हॉस्पिटल्स में आपको हाथों के अंदर ही iv fluids cannula लगा दिखेगा, पैरों में बहुत कम दिखेगा। तो पहला काम तो एक भाई हाथ आर्म को ही, फोर आर्म जो है इसी को क्यों चुना गया है, इसके कुछ कारण हैं। क्योंकि फोर आर्म जो हिस्सा होता है दोस्तों अपना, ये ये सेफ होता है, ठीक है, इसमें आपको ज्यादा सरफेस एरिया मिल जाता है और बड़ा साइज है और इजी टू यूज है। भाई आप कोई भी व्यक्ति फटाक से लगवा सकता है, इसमें किसी तरह का कोई ज्यादा दर्द नहीं होता है और आराम से लग सकता है। और इवन कैनुला लगने के बाद आदमी अपना छोटे मोटे काम भी कर सकता है। तो ये है फोर आर्म इस्तेमाल करने का कारण। अब आती बात कि भाई आ, पैरों में लगा सकते नहीं लगा सकते। कई बार क्या होता है दोस्तों कि लोगों की नसें नहीं मिलती हैं। हाथों में आपने देखा होगा चार पांच जगह उन्होंने पंचर कर दिया, तो बहुत सी जगह पे लगाने के बाद भी जब नस नहीं मिलती है, पेशेंट भी परेशान हो जाता है, डॉक्टर भी परेशान हो जाता है, तो वेन फाइंडर मशीन का भी इस्तेमाल करते हैं, उससे भी कुछ नहीं होता, तब कहते हैं भाई ठीक है पैर में लगा दो। अब पैर में क्यों नहीं लगाई जाती इसको समझना बहुत जरूरी है। जब पैरों में नसें हैं तो वहां पे क्यों नहीं लगाते हैं? पैरों में ना लगाने का सबसे बड़ा कारण यह है दोस्तों कि मोबिलिटी कम हो जाती है, आदमी चल फिर नहीं पाएगा, छोटे मोटे काम तो कर ही नहीं सकता है, पैरों को हिला ही नहीं सकते हो आप। पहला रीजन ये है। दूसरा रीजन कि भाई पैरों की जो नसें होती हैं, वो वेन्स होती हैं, वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है। उसमें अगर IV इंजेक्शन या iv cannula लगाएंगे तो बहुत ज्यादा दर्द होता है आदमी के लिए, ठीक है, बहुत ज्यादा दर्द होता है। और ये जो नसें होती है दोस्तों ये बहुत छोटी भी होती है, बारीक भी होती है, तो लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती ही है। और थोड़ा इन नसों में दोस्तों प्रॉब्लम ये आता है कि इसमें कई बार क्लॉटिंग जल्दी हो जाता है, ठीक है, तो इतना ज्यादा इतना लंबे समय तक आप यूज नहीं कर सकते इन नसों को, तो मोबिलिटी नहीं हो पाएगी, दर्द ज्यादा होगा पेशेंट को। और तो और दोस्तों यहाँ पर पुअर ब्लड सर्कुलेशन मिलता है, पैरों की नसें हैं तो इतना अच्छा सर्कुलेशन मिलता नहीं है, ठीक है। और ये जब iv fluid चढ़ाएंगे तो हो सकता है कि ब्लड प्रेशर और ज्यादा गिर जाए आदमी का, तो ये थोड़े से कॉम्प्लिकेशन आते हैं, इसलिए लोग पैरों की नसों में iv fluid और iv infusion नहीं लगाते हैं, ठीक है। वीडियो यहाँ तक देखा है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो देखो इस तरह की जो भी बातें होती हैं क्लिनिकल, वो मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ, तो प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों आज आप समझ गए कि भाई पैरों की नसों में इंजेक्शन लगा सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं लगाते हैं वो आपको कारण पता चल गया। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।